आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian एयरफोर्स। जी हाँ दोस्तों, Indian एयरफोर्स में जो है वैकेंसी आ रखी है। यहाँ पे दोस्तों अग्निवीर के तहत जो है आपको वैकेंसी का अपडेट जो है मिल रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों ये फॉर्म जो है एक्टिवेट हो चुका है, आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो, जिसकी लास्ट डेट दोस्तों 17 अगस्त 2023 रखी गई है। यहाँ पे दोस्तों जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, अगर उसके रिगार्डिंग बात की जाए तो बारहवीं पास के कैंडिडेट जो हैं अग्निवीर इनटेक 2024 के तहत जो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ पे दोस्तों आप बारहवीं पास हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें बारहवीं पास में आपके पास साइंस होना ज़रूरी है, मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इंग्लिश लैंग्वेज जो है होना ज़रूरी है, 55 परसेंटेज मार्क्स होना ज़रूरी है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है इंजीनियरिंग फील्ड में, mechanical, electrical, electronic, automobile, computer science, instrumentation, तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपके पास साइंस के अलावा अदर सब्जेक्ट है तो भी जो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की बात किया जाए दोस्तों तो यहाँ पे जो सैलरी है इनिशियली जो आपको चार साल के लिए यहाँ पे अग्निवीर के तहत रखा जाएगा। पहले साल दोस्तों यहाँ पे जो है आपको तीस हज़ार पर मंथ ग्रॉस सैलरी मिलेगी, जिसमें अगर काट के बोला जाए तो इक्कीस हज़ार मिलेगी। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे जो है दूसरे साल जो है एक तेईस हज़ार हाथ में आपको मिलेगी पूरा सैलरी, और तीसरे साल जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ, और चौथे साल जो है अट्ठाईस हज़ार आठ सौ। इसके बाद दोस्तों अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है, मतलब आपका जो ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है, तो उसमें जो है ट्वेंटी परसेंट जो कैंडिडेट जो हैं सेलेक्ट होंगे, जिनकी जो सैलरी है दोस्तों पाँच लाख पर एनम यहाँ पे रहने वाली है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों सैलरी के रिगार्डिंग। अब यहाँ पे चलिए फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है उसके रिगार्डिंग बात करते हैं। फॉर्म को कैसे फिलअप करना है उसके रिगार्डिंग बात करने से पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि यहाँ पे सिलेक्शन किस प्रकार का होगा। तो यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट होगा। ऑनलाइन टेस्ट दोस्तों यहाँ पे जो है साइंस सब्जेक्ट से जो है एक घंटे का पेपर होगा, जिसमें फिजिक्स, मैथमेटिक्स, इंग्लिश लैंग्वेज से जो है सिलेबस रहेगा। और यहाँ पे जो अदर देन साइंस वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए 45 मिनट का ऑनलाइन टेस्ट होगा, जिसमें दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज से और रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। तो ये जो है यहाँ पे इसका एग्जामिनेशन पैटर्न है। एग्जामिनेशन डेट जो है इसका ऑल ओवर इंडिया होने वाला है। चलिए बात करते हैं फॉर्म कैसे फिलअप करना है। अब यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करने के लिए लिंक मैंने आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आप उसको क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों, यहाँ पे जो है अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको क्लिक here to register पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म आता है। यहाँ पे दोस्तों आपको जो है फॉर्म को फिलअप करना है, अपना नाम लिखना है, mail ID, mobile number, OTP देना है। ओटीपी जो मोबाइल नंबर और मेल आईडी पे आएगा, इसका कैप्चा कोड डाल के यहाँ पे आपको रजिस्टर कर देना है। तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन होने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, आपको जो है लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपका मेल आईडी और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया हुआ है और ये कैप्चा कोड डाल के यहाँ पे लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पे फॉर्म को फर्दर फिलअप करेंगे। इस प्रकार जो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं।